अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? और आज मैं आपके लिए रेसिपी लाई हूँ चने की दाल का हलवा। तो देखिए, चने की दाल मैंने 250 ग्राम ले ली और उसको सोक कर दिया था चार से पाँच घंटे, या आप पूरी नाइट भी कर सकते हैं। और फिर इसे कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है और एक कप दूध डाला था और दो इलायचियाँ, छोटी इलायची, और चार पाँच सीटी लगाई और फिर उसको उबाल लिया और इस तरह से फिर मैंने ग्राइंडर में पीस लिया एक फ़ाइन पेस्ट की तरह। गीला ना रहे, सूखा सूखा रहे, बस ये ध्यान रखें। फिर ये कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें डाल दिया है करीब 50 ग्राम के करीब देसी घी। हमारी ये दाल है 250 ग्राम, तो इसमें 100 ग्राम के करीब घी जाएगा ही जाएगा। और आप चाहें तो बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन लेकिन इतना सफिशिएंट रहेगा। तो अब बस हमें शुरू कर देनी है दाल की अच्छे से भुनाई, क्योंकि इसका जो मेन प्रोसेस होता है वो यही होता है कि आप दाल को बहुत अच्छे से भून दें जब तक कि वो डार्क सुनहरे कलर की ना हो जाए।
जैसे जैसे ये भुनेगी ये लिक्विड सी होती जाएगी, गलती जाएगी। तो आपको इसको दिखाने के लिए, चलाने के लिए चाहिए होंगे एक से डेढ़ घंटा ये भुनेगी कम से कम।
तो इसमें थोड़ा टाइम तो ज़रूर लगता है। तो आप धीरे धीरे ऊपर नीचे करके चलाते जाएं, थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, पाँच दस मिनट के लिए, फिर इसको चला दें और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा घी इसमें और ऐड करते चलें। चने की दाल में अपना कोई फ़ैट नहीं होता है, बहुत ही ज़ीरो फ़ैट होती है ये, तो इसलिए इसमें घी अच्छे से जाता है। और इस हलवे की खासियत ये होती है कि आप इसको महीनों स्टोर करके खा सकते हैं। देखिए अब दाल थोड़ी थोड़ी सूखने से लगी है और जब तक दाल भुन रही है, आइए सामान दिखा दें। देखिए चीनी भी मैंने ली है 250 ग्राम, और ये चिरौंजी है, और ये है थोड़ा काजू, किशमिश एंड बादाम, और वो इलायची पाउडर। और इस तरह से कट कर लेंगे। चिरौंजी और किशमिश को ऐसे ही रहने देंगे और इन ड्राई फ्रूट को अपने मनचाहे शेप में आप कट कर लें। दाल का पानी देखिए ऑलमोस्ट सूख चुका है। अब देखिए इसको ऐसे पलटेंगे और फिर इसको ऐसे से ब्रेक कर देंगे, क्योंकि दाल का भुनना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। इसकी भुनाई से ही इसका असल टेस्ट आता है। आप दो चार मिनट छोड़ दें उसको, फिर पलटें, फिर ऐसे ब्रेक कर दें, अलग-अलग कर दें दाल को।
दाल की टोटल भुनाई में आपको वक्त लगेगा कम से कम forty to forty five minute. इतना तो लगता ही लगता है। अगर थोड़ा कम करना चाहते हैं तो थर्टी मिनट कर लें। देखिए अच्छे से भुन गई थी इसमें। तो अब मैंने एक प्लेट में अलग कर दिया है। अब कढ़ाई वही ले ली है और उसमें फिर डाला है घी। और घी में डालेंगे एक इलायची के थोड़े से दाने डाल देंगे और इसमें डाला है एक कप मैंने पानी। इस शुगर के जो आप डिब्बा देख रहे हैं ना, उससे बस हाफ़ जाएगा। जितनी शुगर होती है, जिससे हम लेवल करते हैं शुगर को, जिस पर जिस भी डिब्बे से, उसका आधा ही पानी लेना है। और फूड कलर डाल दें दो चार पिंच। और अब देखिए, इसमें बॉयल आने लगा है बढ़िया से। अपनी चाशनी को भी हमें ज़्यादा देर नहीं पकाना है, पाँच से सात मिनट ही पकाना है। ये देखिए, कुछ इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी होगी। जब ठंडा हो जाए तो आप देखें, बहुत हल्का हल्का सा चिपचिप आएगा। ज़रूरी नहीं कि इसकी एक एक तार या दो तार की आप चाशनी बनाएँ। चाशनी रेडी हो गई थी, अब इसमें हम धीरे धीरे करके मिला देंगे अपनी भुनी हुई दाल। और फिर से एक बार इसको अच्छे से मिलाएँगे, वेल कंबाइंड कर लेंगे। इस टाइम तेज़ी से चलाना बहुत ज़रूरी होता है, अब आप इसको छोड़ नहीं सकती हैं। देखिए, और जब इसमें बबल आने लगते हैं तो थोड़ा आप केयरफुल हो जाएं, आपके हाथों में भी छींटें आ सकती हैं। इस तरह से बबल उठने लगते हैं। और ये देखिए, एक कटोरी 50 ग्राम करीब है खोया, ये मैंने घर पे ही बनाया था, इसकी रेसिपी भी है मेरे चैनल पे, आप ज़रूर जाके देखें। और ये देखिए, खोया डालते ही एकदम हलवे का कलर जो है चेंज हो गया है। बहुत ही दानेदार सा और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट में बहुत ही लाजवाब होता है ये हलवा। और अब इसमें थोड़े-थोड़े करके ड्राई फ्रूट डाल देंगे। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप ये कितने, कितना मीठा आपको चाहिए, कितना चिकना चाहिए। जो आइडियल चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ कि इतना तो मतलब लगेगा ही। 250 ग्राम दाल है तो उतनी ही जाएगी शुगर, और 50 ग्राम के करीब आपका जाएगा खोया, और उतना ही 100 ग्राम के करीब आपका घी। अब डाल देंगे इसमें इलायची पाउडर।
चाशनी में भी आपको कम से कम इसको 20 से 25 मिनट बनाना ही है। इसका साइन ये होता है कि ये एकदम आपका बर्तन जो है छोड़ने लगता है। देखिए कितनी क्लीन सी है कढ़ाई। जैसे आप आटा गूंदते हैं तो डो एक जगह कंबाइंड होके एकदम क्लीन हो जाता है आपका बर्तन सरफेस, तो कुछ इसी तरह से इसका भी रहता है। ये देखिए आप जैसे जैसे जिसको जिधर घुमाएंगे ये आसानी से हो जाएगा, एक जगह इकट्ठा होने लगता है हलवा आपका। और इसको जमाने के लिए तैयार कर लेते हैं। एक थाली मैंने ले ली है स्टील की, ओवल साइज़ है, और एक स्पैचुला में भी इस तरह से वो लगा लेंगे घी, ताकि इसको टैप कर सकें हलवे को। देखिए अब एकदम से कहीं भी कोई भी मॉइस्चर नहीं है और एक जगह से इकट्ठा होने लगा है। तो अब इसको हम अपनी थाली में डाल देंगे और इस चम्मच के हेल्प से इसको सेट करेंगे, क्योंकि गर्म बहुत होता है तो आपको यहाँ पे भी बहुत ही ज़्यादा सावधानी की ज़रूरत है। बहुत ही एहतियात से अच्छे से इसको इवनली एकदम स्प्रेड करना है। और ऊपर से जो बचे थे वो गार्निश कर देंगे ड्राई फ्रूट अपने। आप भी इसको एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। गर्मी आ रही है, आप इसको बना के रख लें। और ये शब बारात स्पेशल भी है, पहले से डाल रही हूँ। और अब इसमें लगा देंगे और इसको एक लुक देने के लिए ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो लगाएं चाहे ना लगाएं, चांदी का वर्क। दो शीट तीन शीट जो भी आपके बर्तन के अकॉर्डिंग इसमें लगा दें। ये देखिए ज़बरदस्त सा हलवा बनके तैयार है। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जो है मेरी सारी वीडियो देखें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट ज़रूर बताएं कि आगे आपको और कौन-कौन सी रेसिपीज़ देखनी है, और मेरे चैनल को इम्प्रूव करने में हेल्प करें। और अगर नए हो तो बिना सब्सक्राइब करें प्लीज़ ना जाएं। और ये देखिए हलवा एकदम से निकाल दिया है, अपने मन चाहे शेप में आप कट कर सकते हैं इसको। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।